Hi developers, welcome back to code step by step. मैं हूं anil Sidhu. Node JS के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं Route Level Middleware के बारे में। लास्ट वाली वीडियो के अंदर हमने basic middleware पढ़ा था, जिसके अंदर क्या था कि जब एक बार हम एक middleware बना देते हैं और यूज़ करते हैं, वो सारे के सारे Route के ऊपर एक बार अप्लाई हो जाता था। अब मान लीजिए कि हमारे पास पचास Route हैं, उनमें से मुझे एक Route के ऊपर या फिर दो के ऊपर या फिर पाँच के ऊपर middleware अप्लाई करना है, तो वो मैं किस तरीके से कर सकता हूँ, ये सारे पॉइंट्स इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Route Level Middleware क्या होते हैं, एक middleware को एक single Route के ऊपर किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, एक middleware को एक डिफरेंट file में कैसे बना सकते हैं। अभी हमने क्या रखा हुआ था लास्ट वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है ना तो वो देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट वीडियो है, या फिर प्लेलिस्ट से ले लेना आप, दोनों जगह पे आपको लिंक मिल जाएंगे। सो सेम file के अंदर हमने middleware बनाया था और यूज़ करा था, डिफरेंट file के अंदर middleware रख के उसको किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में मान लीजिए कि आपके आपको middleware एक ग्रुप ऑफ Route के ऊपर लगाना है, पचास में से दस, पंद्रह, बीस के ऊपर इस तरीके से एक सेम middleware अप्लाई करना है, तो वो आप किस तरीके से करेंगे। और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में से Interview Question क्या-क्या बन सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं with our first question, route level middleware होते क्या हैं। ऐसे middleware जो एक single Route के ऊपर भी काम करेंगे, राउटिंग के ग्रुप के ऊपर भी काम करेंगे। ग्रुप का मतलब है कि पचास में से दस, पाँच, पंद्रह, बीस के ऊपर अगर आपको Route अप्लाई करना हो एक साथ तो वो भी कर सकते हो। और अगर आप चाहो तो सारे के सारे middleware कवर करने हैं, सारे के सारे Route कवर करने हैं एक middleware, middleware के साथ में, तो ऐसा भी कर सकते हो। सेम middleware आपका सारे के सारे Route के ऊपर भी लग जाएगा। तो आपके पास एक क्वेश्चन हो सकता है कि जो लास्ट वाली वीडियो के अंदर हमने जो middleware पढ़ा था, ये कौन सा middleware था? ये था आपका एप्लीकेशन लेवल middleware. वो क्या करता था, एक स्पेसिफिक Route या फिर एक स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ Route के ऊपर नहीं लग सकता था, वो बस पूरी की पूरी एप्लीकेशन में जितने भी राउट्स होंगे सबके ऊपर अप्लाई होता था। बट जो Route Level Middleware होता है वो एक Route के ऊपर भी लग सकता है, ग्रुप ऑफ Route के ऊपर भी लग सकता है और सारे के सारे राउट्स के ऊपर भी लग सकता है। ठीक है, सो यही इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि एक single Route के ऊपर और ग्रुप ऑफ Route के ऊपर या फिर सब के सब Route के ऊपर एक middleware किस तरीके से लगा सकते हैं। अभी तक हमने लोगों ने क्या कर रखा था, अगर हम लोग डिस्कस करते हैं तो देखिए, सबसे पहले मैं एक नॉर्मल होम पेज के ऊपर जाता हूँ तो मुझे बोलता है प्लीज़ प्रोवाइड योर एज। जब मैं एज दे देता हूँ तो अगर एज एटीन से कम है तो यहाँ पे मुझे बोलता है यू आर अंडर एज्ड। अगर एटीन या फिर उससे ज़्यादा है, मतलब मान लीजिए मैंने थर्टी डाल दी, तो हम लोग इस पेज को एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, ये हमने एक छोटा सा एग्जाम्पल बनाया था। सेम हमारे पास जो यूज़र वाला पेज था उसके ऊपर भी सेम था। अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, प्लीज़ प्रोवाइड योर एज, कम डालेंगे तो प्रॉब्लम, और एटीन या फिर एटीन से ज़्यादा डालेंगे तो परफेक्टली काम करेगा। अब दो Route थे, दोनों के दोनों पे काम कर रहा है। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे थर्ड Route भी बना देता हूँ, मैंने यहाँ पे थर्ड बना दिया अबाउट।
और जैसे ही बनाया, मान लीजिए इसका नाम मैंने रख दिया यहाँ पे अबाउट अबाउट पेज, तो ये इसके ऊपर भी अप्लाई हो जाएगा बिकॉज ये एप्लीकेशन लेवल middleware है, सबके सब पे लग जाता है। अब मैं चाहता हूँ जब मैं यहाँ पे इसको अबाउट को अगर एक्सेस करूँगा तो देखिए मुझे सेम प्रॉब्लम आई, मैंने एज डाला, अगर मैं ट्वेंटी से डालूंगा या इससे ज़्यादा डालूंगा वो तभी काम करेगा, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली थर्टी डाल के दिखाता हूँ, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। ये अबाउट पेज के ऊपर आ गया। अब मान लीजिए मैं नहीं चाहता कि सारे के सारे पेजेस के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगे, मैं चाहता हूँ कि बस होम पेज, यूजर पेज या फिर अबाउट में से किसी एक के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगे, तो वो हम लोग कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले उसका जो एप्लीकेशन Route बना हुआ है ना उसको हटा दो। सेकंड चीज़, जो आपने रिक्वेस्ट फिल्टर लगा रखी है, लगा रखी है किसी एक स्पेसिफिक Route के ऊपर लगाना वहीं पे लगा दो। मान लीजिए कि आपको यूज़र वाले पे लगाना है, इस तरीके से लगा दो बस। अब क्या होगा, ये बस यूज़र यूज़र वाले Route पे काम करेगा, बाकी सारे के सारे बिना इसके चलेंगे। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे एज नहीं डालता हूँ, परफेक्टली काम करेगा बिकॉज यहाँ पे भी हमने Route हटा दिया जो एप्लीकेशन लेवल था। होम पे जाता हूँ वो भी कर, काम करेगा। बट मैं अगर यूज़र को एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ तो देखिए, तो ये बोलता है कि प्लीज़ प्रोवाइड योर एज। तो ये होता है सिंगल राउटेड, या फिर आप बोल सकते हो कि राउटेड लेवल middleware का एक सिंगल वाला जो एग्जाम्पल होता है, वो एक Route के ऊपर आप किस तरीके से middleware अप्लाई कर सकते हो। ठीक, क्वेश्चन है क्या दो के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, सेम इसी तरीके से मान लीजिए आपके पास दो हैं तो इस तरीके से अप्लाई कर सकते हो। अब ये अबाउट और यूज़र के ऊपर आएगा, तो मैं अबाउट डालता हूँ यहाँ पे, डालता है अंडर एज, और अगर मैं ये हटा देता हूँ तो देखिए होम पेज पे परफेक्टली काम कर रहा है। ग्रेट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है, आ, ये वाला जो ग्रुप वाला है ना ये बाद में देखेंगे, अभी दो Route के ऊपर देख लिया हमने। अब ये बात आती है कि एक अगर मैं जो ये Route वाला middleware है इसको मैं सेपरेट file में रख दूँ तो किस तरीके से यूज़ करूँगा? रख सकते हैं, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो मेरा Route है इसको उठा के यहाँ से एक और नई file बनाता हूँ, नाम रखता हूँ middleware dot J S, इसमें इसको पेस्ट कर देता हूँ। बट मुझे थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा यहाँ पे, अब लिखना पड़ेगा मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट। अब हम लोग वापस से आएंगे यहाँ पे, जो ये बेसिकली एरर है ये इस वाली file के अंदर है बिकॉज इसको ये वाला Route मिल नहीं रहा। तो हम लोग यहाँ पे फिर से इस Route को डिफाइन करते हैं। यहाँ पे लिखूंगा मैं कॉन्स्ट रिक्वेस्ट मिड फिल्टर, और फिर बाद में यहाँ पे डालता हूँ मैं रिक्वायर, रिक्वायर के अंदर मैं डालता हूँ यहाँ पे इस तरीके से Middleware, और अब देखते हैं ये परफेक्टली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। स्टिल यहाँ पे आते हैं, देखो परफेक्टली एज के साथ में काम कर रहा है। होम पे जाऊँगा, परफेक्टली काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर मैं यहाँ पे अब यूज़र के पास आता हूँ, देखिए यूज़र के पास काम नहीं कर रहा है, जैसा कि हमने आपको पता है कि हमने दो राउट के ऊपर लगा रखा है इसको, यूज़र्स और अबाउट के ऊपर। तो इस तरीके से आप इसको सेपरेट file में रख सकते हो। सेपरेट file में क्यों रखना है, middleware एक नहीं, आपकी file में 20, 25, 30 भी हो सकते हैं, तो उनके लिए सेपरेट file बनाना एक गुड प्रैक्टिस है, एक अच्छा प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर बनता है। अब आप बोलोगे ठीक है, अब हमने एक एक रिक्वेस्ट में तो डाल दिया यहाँ पे दो पे, अगर मान लीजिए हमारे पास 100, 150, 400, 500 राउट है, हम चाहते हैं कि 20-25 के ऊपर अप्लाई है, तो एक एक के अंदर डालना इस तरीके से सही चीज़ नहीं है, वो एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं होगी। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, राउटेड middleware का एक यहाँ पे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। आप कर सकते हो, यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हो राउट को, export route equal to express dot route. और अब क्या करोगे, जो ये राउट्स है ना यहाँ पे, अब मान लीजिए कि आपको अबाउट के ऊपर और एक कॉन्टैक्ट वाला है उसके ऊपर अप्लाई करने हैं, ठीक है। मैं एक कॉन्टैक्ट वाला पेज और बना लेता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट, ठीक है। और अभी हमें ये चीज़ नहीं लगानी, हो सकता है जो मैंने दो पेज बनाए हैं जैसे कि अबाउट और कॉन्टैक्ट वाला, आपको 20 पेज के ऊपर लगाना हो तो एक एक राउट में ये पास करना ठीक नहीं है। आप क्या करोगे, जो आपने ये एक इंस्टेंस बनाया ना राउट वाला, इसको सिंपली यूज़ करोगे जिन जिन राउट के ऊपर आपको middleware अप्लाई करना है। आप चाहते हो कि अबाउट और कॉन्टैक्ट के ऊपर, तो इन दोनों को यहाँ पे राउट डॉट गेट बना दो ऐप की जगह पे, और यहाँ पे अबाउट और कॉन्टैक्ट लगा दो, ठीक है। और लास्ट में आपको एक लाइन लिखनी पड़ेगी यहाँ पे ऐप डॉट यूज, उसके बाद में स्लैश और जो आपका middleware का नाम है ये राउट वाला, ठीक है, सॉरी middleware का नाम नहीं है, आपका इंस्टेंस है राउट का, इस तरीके से। बस जो अब ये दो वाले राउट लगे हुए हैं ना इनके यहाँ पे, इनके ऊपर middleware अप्लाई होगा, जो आपके ऐप डॉट गेट वाले हैं इनके ऊपर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। चेक कर लेते हैं एक बार के लिए। मैं यहाँ पे आता हूँ, परफेक्टली काम कर रहा है, यहाँ पे परफेक्टली काम कर रहा है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ अबाउट के ऊपर, अबाउट के ऊपर जाऊँगा तो अबाउट वाला परफेक्टली काम कर रहा है। सो लेट मी चेक, ऐसा क्यों, बिकॉज ये काम नहीं करना चाहिए था। ओके, सो मुझे एक्चुअली एक पॉइंट याद आ गया, सॉरी मैंने एक्चुअली एक चीज़ मिस कर दी थी यहाँ पे। जो आपको ये राउट मिला था ना रिक्वेस्ट फिल्टर वाला, इसको आपको डायरेक्टली इस तरीके से यूज़ नहीं करना, आपको यहाँ पे ऐसे करना है इसको सबसे पहले राउट डॉट यूज़, और उसके अंदर आपको आपका जो middleware था ये पास कर देना है, ठीक है, रिक्वेस्ट फिल्टर वाला। अब ये परफेक्टली काम करेगा, ठीक है। सो ये चीज़ मिस हो गई थी। अब वापस से आते हैं और अब देखिए यू आर अंडर एज्ड, और अगर मैं ये हटा दूंगा इस तरीके से तो यहाँ पे प्लीज़ प्रोवाइड द एज। अब सेम ये कॉन्टैक्ट्स के साथ में बताएगा, मैं कॉन्टैक्ट को एक्सेस करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पे इसने कॉन्टैक्ट के साथ में बताया। अगर मैं कॉन्टैक्ट की यहाँ पे डाल देता हूँ एज इक्वल टू ट्वेंटी, तो वेलकम टू कॉन्टैक्ट पेज आ गया, ठीक है। अब मान लीजिए आपके पास एक थर्ड पेज होता, अब थर्ड पेज अगर आपको फिर से वही आपका राउट अप्लाई करना है तो आप किस तरीके से बनाओगे उसको, तो आप करोगे राउट डॉट गेट। अगर आपको middleware अप्लाई नहीं करना है तो आप क्या करोगे, ऐप डॉट गेट, इस तरीके से बनाओगे आप। तो इस तरीके से आपका ग्रुप्ड राउट middleware आपका रेडी हो जाएगा। Interview Question की बात करें, पहला क्वेश्चन अपने आप में क्वेश्चन है, Route Level Middleware क्या होता है आप बता सकते हो कि जो राउट्स के ऊपर अप्लाई होते हैं, single Route के ऊपर, ग्रुप राउट या फिर सारे के सारे राउट के ऊपर लग सकते हैं। एप्लीकेशन राउट बता सकते हो कि जो सारे के सारे एप्लीकेशन पे बाय डिफॉल्ट अप्लाई होते हैं। तो ये पूछा जा सकता है आपसे कि डिफरेंस क्या है Route Level Middleware और ऐप लेवल Middleware के अंदर। डिफरेंस ये है, ऐप लेवल Middleware बस ग्लोबली अप्लाई होंगे सारे के सारे राउट पे एक साथ, बट जो Route Level Middleware है आप लोग ग्लोबली के साथ साथ सिंगल या फिर ग्रुप के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो। राउट, single Route कैसे बना सकते हो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। डिफरेंट file के अंदर कैसे बना सकते हो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। Thank you so much for watching this video, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है और गर्मियाँ बहुत हैं, इसकी वजह से फ़ैन, एसी, कूलर वगैरह सब बंद करके वीडियो बनानी पड़ती है। वीडियो बनाने के बाद नहाना अलग से पड़ता है। Thank you so much for watching this video and please अपने रिव्यूज़ देना बिल्कुल भी मत भूलना, because they are really important for me.